6 august ko hai sawan ka akhiri shanivaar और तिथि है sawan shukl navmi. इस दिन का एक vishesh upay आपको हम इस वीडियो में करके दिखा रहे हैं ताकि वह उपाय आपको aasani se samajh में आ सके। sawan के mahine में सिर्फ कुछ ही दिन बचे हैं, ऐसे में हर दिन vishesh और upyogi है। जिस nari या stri को rajodharm से जुड़ी हुई समस्याएं होती हों या फिर purush varg में किसी न किसी प्रकार की कोई kami हो, mtlv udar से aedi के beech में किसी भी प्रकार की takleef हो, तो sawan के mahine में एक vishesh upay किया जाता है, जिसको कर लेने से sampurn jeevan kaal में naabhi से aedi के beech में कभी भी कोई takleef देखने को नहीं मिलेगी। आपको sawan के mahine में bholenath को jal arpit करना है, पर jal arpit करते समय mahadev का एक vishesh नाम का स्मरण करना है, जो कि इस प्रकार है। shoolpaneshwar mahadev का नाम स्मरण करके jal चढ़ाया जाता है। एक बार फिर से सुन लीजिए, shoolpaneshwar mahadev का नाम स्मरण करते हुए jal चढ़ाया जाता है। उसका भी एक vishesh स्थान होता है जहां पर आपको jal चढ़ाना है। पर कथा में गुरुजी ने इसके बाद इस उपाय के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी, गुरुजी ने इतना ही बताया था। तो हमारा मानना है आप शिवलिंग पर हर जगह jal arpit कर दीजिए। आपको इस उपाय को mahadev का vishesh नाम लेकर करने से शुभ फल जरूर प्राप्त होगा।